कई बार आपके दिमाग में असमंजस की स्थिति बनती होगी। जी हाँ, असमंजस ऐसा कि अगर मुझे तलाक लेना है तो क्या पति और पत्नी को एक साथ रहना है उस ड्यूरेशन में या अलग-अलग रहना है? चाहे आपसी समझौते से आप तलाक ले रहे हों या कॉन्टेस्टेड Divorce में लड़ झगड़ कर आप तलाक ले रहे हों, स्थिति कैसी बनती है ज़रा उसको समझते हैं और separation का क्या मतलब होता है ज़रा इस पर ध्यान देते हैं। आप सभी ने जो शुरुआत की है *online legal advice* में अशोक पांडे के साथ में की है, आप सभी का स्वागत है। साथ ही साथ अगर आप नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें। इस चैनल के माध्यम से लीगल कंटेंट, लीगल इंफॉर्मेशन लगातार आप तक पहुंचाने का हमारा रहता है प्रयास। जी हाँ, शुरू करते हैं अपने मुद्दे को और बात करते हैं separation का आखिर क्या मतलब होता है। देखिए, Supreme Court के जजमेंट के हिसाब से अगर समझें और कानून की अगर हम बात समझें तो separation का मतलब एक छत के नीचे रहने के बावजूद आपको ऐसा कंसीडर किया जा सकता है कि आप सेपरेट हैं। It means आपका यानी पति या पत्नी, पत्नी या पति, दोनों के बीच में एक डिस्टर्बेंसेस चल रहे हैं, दोनों के बीच में एक ऐसा झगड़ा चल रहा है जिसमें दोनों के बीच में कंपैटिबिलिटी डिफरेंसेस होने के कारण दोनों के, आ, शारीरिक संबंध भी नहीं है, मानसिक संबंध भी नहीं है, मतलब दोनों एक तरीके से अलग-अलग हैं। अब इसमें ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप दूर रहते हैं या पास रहते हैं या एक ही छत के नीचे रहते हैं, ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है कि आप दोनों के बीच में separation है, और ये separation किस तरीके का, मेंटल एंड फिजिकल, मानसिक और शारीरिक दोनों ही तरह के जो रिलेशन है वो आप दोनों के बीच में नहीं है। अब ये तो कहने की बात हो गई। अब प्रैक्टिकली जब आपको ये कोर्ट के सामने साबित करने की बात आएगी कि आप सेपरेट थे या नहीं थे या क्या था, आप उसे कैसे कोर्ट के सामने लेकर के आएंगे? तो इसमें दो स्थितियां बनती हैं। एक तो स्थिति वो जहां पर दोनों आपसी सहमति तलाक ले रहे हैं और दूसरी स्थिति वो जहां पर दोनों अलग-अलग रह करके कॉन्टेस्टेड यानी लड़ झगड़ कर तलाक लेने की स्थिति में है। तो separation का जैसा मैंने आपको मतलब बताया, वो एक शहर और दूसरे शहर में रह रहे हैं, अलग-अलग रह रहे हैं, वो भी separation है, लेकिन उसके बावजूद एक ही शहर में रह रहे हैं, वो भी separation है अगर उनके बीच में फिजिकल एंड मेंटल रिलेशनशिप नहीं है, मानसिक और शारीरिक संबंध नहीं है। और साथ ही साथ तीसरी स्थिति, घर एक है, एक ही छत के नीचे एक ही घर में रहने के बावजूद दोनों के जो रिश्ते हैं वो नहीं है, पति पत्नी के संबंध नहीं है, मानसिक तौर पर दोनों अलग-अलग हैं, उसके बावजूद वो एक ही घर के अंदर रहते हैं। इसे आप कंसीडर कर सकते हैं कि that includes separation, दोनों के बीच में separation है। पहली स्थिति म्यूचुअल Divorce का केस, आपसी सहमति तलाक। तो देखिए, आपसी सहमति तलाक में पति और पत्नी के जो संबंध है, कोई जज आपके घर पे नहीं जाता, कोई वकील आपके घर पे नहीं जाता, और इसके जो एविडेंस हैं आप ये थोड़े ना कोर्ट में प्रोड्यूस करिए कि देखिए हम लोग लास्ट टाइम हमारे जो शारीरिक संबंध थे इस तारीख को इतने घंटे इतने मिनट में बने थे। ऐसी कोई स्थिति होती नहीं है, ऐसा कोई कर भी नहीं सकता, ये आपकी पर्सनल लाइफ थी। तो कुल मिलाकर के आपके जो स्टेटमेंट होते हैं, आपका जो स्टेटमेंट है, आपका जो कहना है, उसके ऊपर कोर्ट विश्वास करती है। जी हाँ, कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं होना चाहिए। मतलब हस्बैंड ने कहा कि हमने फर्स्ट ऑफ जनवरी 2020 से अलग रह रहे हैं, और वाइफ ने भी कहा हम फर्स्ट जनवरी 2020 से अलग रह रहे हैं। इट मीन्स अब उसमें कोई शक करने वाली बात नहीं है, अनटिल अनलेस इस चीज़ को काउंटर करने के लिए कोई थर्ड ही एविडेंस टाइप का आ जाए तो बड़ा रेयरेस्ट ऑफ द रेयर होता है, ऐसा होता नहीं है। कहने का मतलब ये है, विषय ये है, सब्जेक्ट ये है कि अगर दोनों पति और पत्नी कहते हैं कि हमारे बीच में संबंध इस पर्टिकुलर तारीख से नहीं है, इस डेट से नहीं है, इस समय से नहीं है, तो उस पर कोर्ट ये नहीं कहेगा कि अविश्वास करने वाली कोई बात नहीं बनती। ये तो रही म्यूचुअल Divorce की बात। तो ठीक है, अगर आप उसे मैनिपुलेट भी करना चाहें तो कर ले अपने हिसाब से, कहने का ये भी एक मतलब है। दूसरी एक विशेष बात यह है कि जहां पर कॉन्टेस्टेड Divorce होता है तो ज़्यादातर जो मामले होते हैं, इनफैक्ट 90% जो मैटर्स होते हैं वहां पर पति पत्नी अलग-अलग ही रहते हैं। और लड़ झगड़ के तलाक लेने का मतलब ही आप ये समझें कि दोनों के बीच में जम नहीं रही है। जब जम नहीं रही है तो भाई मानसिक असंतुलन तो बेशक होगा, और इस वजह से मेंटली तो दोनों अलग-अलग हो गए, आप ये समझिए। क्योंकि जो Divorce लेने की स्थिति होती है वो दो चार दिन में नहीं होती है, हो सकता है इसमें एक लंबा अरसा लगता हो, और जब एक लंबा समय लगता है तो इस लंबे समय को ही तो आप separation मानेंगे, क्योंकि उस बीच में तो आपका रिलेशन ही नहीं था ना, being a husband and wife, तो ये आपका एक separation हो गया। अगर आप कहते हैं कि मेरा दो साल या एक साल से separation था तो कोर्ट उस पर अविश्वास नहीं करती अनटिल एंड अनलेस जो अपोजिट पार्टी, मान लीजिए पत्नी ने कहा कि हम पिछले एक साल या डेढ़ साल या दो साल से अलग रह रहे हैं, और हस्बैंड भी उस पर अग्री कर जाता है कि जी हाँ हम अलग तो थे, लेकिन इट मीन्स एक बात तो ये साबित हो गई कि उनके बीच में फिजिकल एंड मेंटल रिलेशनशिप नहीं थे। दूसरी बात, कई बार ऐसा होता है जहां पर कॉन्ट्रडिक्ट किया जाता है, अब इस बात को प्रूव करना ही बड़ा मुश्किल है, तो इस चीज़ का जो एडवांटेजेस है ना, वो बेनिफिट जो है वो पति और पत्नी दोनों ही उठा सकते हैं। कैसे? मान लीजिए अगर पति का कहना है कि हम इस इस तारीख से अलग रह रहे हैं, तो पत्नी भी उसे साबित नहीं कर पाएगी। अगर दोनों के बीच में रिलेशनशिप है तो आप क्या उसके एविडेंसेस दोगे? तो जो separation की बात होती है ना, अगर एक छत के नीचे ही रह रहे हैं तो भी उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। हाँ, कॉम्प्लिकेट हो सकता है अगर एक छत के नीचे हैं तो कोर्ट, मतलब एक ही घर में अगर दोनों रह रहे हैं और कहते हैं कि हम दो साल से अलग हैं, तो थोड़ा सा एक डाइसी और डाउट तो क्रिएट होता है कि भाई दो साल से आप अलग हो, आपके बीच में मेंटल एंड फिजिकल रिलेशन ना बने हो, ये बड़ा मुश्किल वाला मामला है। तो ये हस्बैंड और वाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो पिटिशनर है उसको प्रूव करना होता है कि हमारा separation इतने समय से है, और जो अपोजिट पार्टी है इसी का एडवांटेज भी ले सकता है या ले सकती है। दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब कभी भी ज़्यादातर, ये तो मैंने टेन परसेंट की बात की, जो नाइन्टी परसेंट मैटर होते हैं वहाँ पर पति और पत्नी अलग ही होते हैं। अमूमन जो पत्नी होती है वो अपने मायके में रह रही होती है या किसी और जगह पे रह रही होती है, और पति किसी दूसरी डिस्टेंस में रह रहा है। फॉर एग्जाम्पल, एक भोपाल में, एक दिल्ली में, एक दिल्ली में, एक मुंबई में, तो ऐसे डिफरेंसेस होते हैं, डिस्टेंस होती है। तो उस कंडीशन पे आपको separation जो प्रूव करने की बात होती है उसमें बहुत ज़्यादा मुश्किल की बात नहीं आती है। इस वजह से जो separation का पैरामाउंट कंसिडरेशन है, मतलब अलग अलग रहने का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो इस तरीके से डिसाइसिवली डिटरमाइन किया जाता है। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। इसके साथ ही अगर आपको जजमेंट चाहिए ना, दो जजमेंट मैं आपको बताता हूँ, आपके काफ़ी काम आएंगे। Samar Ghosh versus Jaya Ghosh 2007, volume 4, supreme court cases, page number 511। और हमेशा एक जजमेंट और भी मैं बताता हूं आपको, ये रूपा पाल वर्सेस संजय पाल का जजमेंट AIR 2019 झारखंड हाई कोर्ट का, पेज नंबर 8। तो ये दोनों जो जजमेंट है ना, ये आपको separation के पॉइंट को अगर आप समझना है तो ये दोनों ही जजमेंट आपको काफी ज्यादा मदद करेंगे। आपने शुरुआत अशोक पांडे के साथ Legal Advice में की थी। जानकारी अगर आपको पसंद आती है, लाइक सब्सक्राइब आप जरूर कर दें, बिना उसके ना जाएं। और साथ ही साथ अगर आप मुझे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से आपकी और मेरी हो जाएगी बात। मिलेंगे अगले वीडियो में। आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें, इस कामना के साथ आप सभी का विशेष धन्यवाद।